नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे BSE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप किसी भी कंपनी का क्वार्टरली फाइनेंशियल रिजल्ट किस तरह से देख सकते हैं। इसके साथ ही इस रिजल्ट को आप किस तरह से पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं। So let's start it. किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट जानने के लिए सबसे पहले आप आपका ब्राउज़र ओपन कीजिए और इसमें search for B S E India dot com. इसके बाद जो भी ये फर्स्ट वाला लिंक है उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप B S E India dot com पे क्लिक करते हो तो आप BSE के ऑफिशियल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाते हो। तो यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप कॉर्पोरेट ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो ये कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो एरो मार्क आपको दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप एरो मार्क पे क्लिक करते हो तो ये आपका लेटेस्ट कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट का पेज ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले आपको सेगमेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो इस सेगमेंट ऑप्शन के आगे यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन है, जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको थ्री ऑप्शन दिखाई देंगे। तो पहला ऑप्शन है इक्विटी का, सेकंड ऑप्शन है डेप्ट एंड थर्ड ऑप्शन है म्यूचुअल फंड। हमें यहाँ पे कंपनी का Financial Results देखना है तो यहाँ पे हम इक्विटी सेलेक्ट कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन में आपको डेट सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप ये इस डेट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करना है। अभी हम 2022 सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अक्टूबर सेलेक्ट करेंगे। तो फर्स्ट अक्टूबर टू डेट के लिए हम यहाँ पे अक्टूबर थर्टी फर्स्ट, तो हमें अक्टूबर मंथ में जो भी रिजल्ट पब्लिश हो चुके हैं उसको अगर हम सर्च करना है तो अक्टूबर मंथ का जो भी फ्रॉम डेट टू डेट यहाँ पे हमको इंटर करना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है कैटेगरी। तो यहाँ पे जैसे आप इस कैटेगरी के ऑप्शन के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको different option like AGM, board meeting, company update, new listing, results, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे हमें रिजल्ट देखना है तो आप रिजल्ट पे सेलेक्ट कर सकते हो। एंड लास्ट ऑप्शन है सिक्योरिटी नेम। जिस भी कंपनी का आपको रिजल्ट देखना है उस कंपनी का नाम आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो और फाइनली आपको सबमिट करना है। तो जैसे आप सबमिट करते हैं तो यहाँ पे नीचे इस मंथ में जो भी रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं उस कंपनी के रिगार्डिंग यहाँ पे पूरी लिस्ट आपको दिख जाएगी।
इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आउटकम ऑफ बोर्ड मीटिंग, इसके आगे रिजल्ट्स हैं एंड ये जो आप पीडीएफ वाला सिंबल देख रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इस सिंबल पर क्लिक करते हो तो आपके जो कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस रिजल्ट में आप जो भी कंपनी का इनकम है, जो भी एक्सपेंसेस है, जो भी टोटल टैक्स एक्सपेंसेस है और जो भी अर्निंग्स पर इक्विटी शेयर्स है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिख जाएगी। इसके साथ ही अगर आपको इसको, इस रिजल्ट को पीडीएफ में डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन है डाउनलोड का, तो इस ऑप्शन पे क्लिक करके इस रिजल्ट को आप पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी कंपनी का financial quarterly results Bombay stock exchange पर देख सकते हो। अगर आपको किसी भी कंपनी का financial quarterly results national stock exchange पे देखना है तो इसका एक सेपरेट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आपको NSE का वीडियो देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके देख सकते हो। लेकिन BSE और NSE की बात करेंगे तो सबसे पहले जो फाइनेंशियल रिजल्ट वो BSE पे आता है, उसके बाद NSE पे पब्लिश होता है। तो सबसे पहले रिजल्ट्स देखने के लिए आप BSE पे जाके उस रिजल्ट को देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.